नमस्ते मेरे प्यारे व्यूअर्स, आज ये video Hindi में है और इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं जो हमारे जीवन में सबसे महत्व की व्यक्ति है, जिनके बिना हमारा जीवन शक्य नहीं है, वैसे हमारे माता पिता। पहले माता पिता को प्रणाम करते हैं, मातृदेवो भव पितृदेवो भव, और देखते हैं कि आप किस तरह से अपनी कुंडली से देख सकते हैं कि आपकी कुंडली में माता और पिता का सुख कैसे लिखा हुआ है। ठीक है, सो इस वीडियो के द्वारा हम जानेंगे कि कुंडली से यदि माता पिता की कुंडली है तो भी सही है, और यदि उनकी कुंडली नहीं है तो भी उनकी कुंडली अपनी कुंडली से उनका स्वास्थ्य, उनका आ, हमसे संबंध या उनका आशीर्वाद, क्या हम उनकी आशाओं को पूरी कर पाएंगे कि नहीं, ये सारी चीजें हम जान सकते हैं। सो आइए मित्रों, हम देखते हैं किस तरह से ये देखा जाना चाहिए और किस तरह से देखना चाहिए। अब सबको पता है माता और पिता, माता हर वक्त पहले कही जाती है, इसलिए शास्त्रकारों ने माता का स्थान चौथे स्थान पे रखा है, पहले चौथा स्थान आता है, और पिता का स्थान आ, कम न करते हुए दसवां स्थान है। माता से हमें सुख प्राप्ति होती है, इसलिए इसको परम सुख के स्थान पे रखा गया है। दसवां चौथा भाव जो होता है वो परम सुख का स्थान होता है, और पिता को रखा गया है दसवें भाव में। दसवां भाव होता है नाम, प्रतिष्ठा और कर्म का। पिता हमें सिखाते हैं कि क्या कर्म करना चाहिए और कर्म किस तरह से करना चाहिए। तो माता सुख देती है, माता का कारक chandra है और पिता का कारक surya है। ये दो ही ऐसे ग्रह भी है और व्यक्ति भी है जिनको जीवन में साक्षात्कार आपको भगवान के रूप में दिया गया है। यदि किसी के माता पिता न हो तो उसे ये नहीं सोचना चाहिए कि अब मेरे माता पिता नहीं रहे। ये surya और chandra जो है, जो रोज हमें दिन में शक्ति प्रदान करता है surya, और रात को जो हमें शांति देते हैं वो माता है। इसलिए रात को हम माता की गोद में सो जाते हैं। सो इस तरह से माता पिता का स्थान हमारे जीवन में कोई नहीं ले सकता, कोई भी नहीं ले सकता है। और इसलिए जो ग्रह दिए गए, माता के लिए chandra जो कोमल शीतल होता है, और पिता के लिए surya दिया है जो थोड़ा कठोर होता है और जो आपको शिस्त पालन कराता है। सो इस तरह से माता और पिता का सुख हम चौथे भाव से माता और दसवें भाव से पिता, chandra से माता और surya से पिता का देखते हैं। अब यदि ये कुंडली में अच्छे बैठे हो, यदि चंद्रमा उच्च का बैठा हो, चंद्रमा स्वग्रही बैठा हो, चंद्रमा केंद्र में त्रिकोण में बैठा हुआ है तो अच्छा है, तो आपको माता अच्छी मिलेगी और माता से सुख भी अच्छा मिलेगा।
यदि सूर्य आपकी कुंडली में केंद्र में बैठा हुआ है, उच्च का बैठा हुआ है, स्वग्रही बैठा हुआ है, मित्रों के साथ बैठा हुआ है, केंद्र त्रिकोण में बैठा हुआ है, तो पिता का सुख आपको बहुत अच्छा मिलेगा। अब क्या होता है कि कब माता पिता से हमारी बनती नहीं है, ये उनका दोष नहीं है, ये हमारी कुंडली में दोष है जो हम कम भागी है, जो हमें माता पिता का सुख नहीं मिलता है। अब कब हमारी शत्रुता हो जाती है तो होता है सूर्य शनि या चंद्र शनि की वजह से। यदि कुंडली में चंद्र शनि बैठा है तो माता के साथ हर वक्त मतभेद होता है, इसको विष योग भी कहते हैं। इसका तुरंत शांति करनी चाहिए, ये बहुत खतरनाक योग है। आपके मन में कहीं ना कहीं वेर भाव भी जो होता है वो डालता रहता है, इसलिए इसको वेर भाव या तो आ, कहा जाता है विष योग। सो इस तरह से ये अच्छा योग नहीं माना जाता है। और सूर्य शनि भी अच्छा योग नहीं माना जाता। अभी हाल ही में मैंने सूर्य शनि के ऊपर एक वीडियो किया है जिसमें आप देख सकते हैं कि मैंने कहा है सूर्य शनि पिता पुत्र एक दूसरे से विपरीत स्थिति में रहते हैं और अपोजिट अट्रैक्ट, दोनों को एक बीजा दूसरे के बिना चलता भी नहीं है और कभी कभी साथ में रहना भी दुष्कर्म आता है। सो सूर्य शनि हो तो पिता से मतभेद होता है, चंद्र शनि हो तो माता से मतभेद होता है। अब कब ऐसा होता है जो माता और पिता का सुख कम मिलता है हमें? यदि चंद्र राहु या केतु के साथ हो या राहु और केतु की दृष्टि हो, उस वक्त भी जातक को माता का सुख लंबा नहीं मिलता। देखिए, हो और शत्रुता हो तो वो चंद्र शनि में होता है, या ना हो या उसके साथ ज्यादा लंबा सुख लेन देन ना हो तो चंद्र शनि, चंद्र राहु या चंद्र केतु हो तो हमें माता का सुख अच्छी तरह से नहीं मिलता है और इस वजह से हमारा मन भी हर वक्त डर में पैदा रहता है। पिता के लिए सूर्य राहु सूर्य केतु हो तो ये ग्रहण योग बनता है। हम जानते हैं कि सूर्य सबका तेज ले लेता है अपने तेज में, पर राहु है जो उसके ऊपर छाया डाल देता है, इसलिए उसको छाया ग्रह कहते हैं और उसी के वजह से ग्रहण भी होता है। सही बात है। सो इस तरह से, और दोनों के आप भाग्य वर्ष देखें तो बाईस और चौबीस है। सूर्य का भाग्य वर्ष है बाईस और चंद्र का भाग्य वर्ष है चौबीस। यदि सूर्य या चंद्र कमजोर हो तो बाईस साल तक सूर्य और चौबीस साल तक चंद्र यदि खराब हो तब तक आपको माता पिता का सुख नहीं मिलता और उसके पहले पहले ही माता पिता का सुख आपके जीवन से शून्य हो जाता है। तो ये आपको बहुत जरूरी है देखना। ऐसे ही साथ में यदि दसवें भाव में राहु या केतु हो या राहु शनि हो, या सिर्फ राहु हो, सिर्फ शनि हो या सिर्फ केतु हो दसवें भाव में, तो आपको पिता का सुख नहीं मिलेगा। यदि चौथे भाव में राहु हो, शनि हो या केतु हो, तो माता होते हुए भी आप माता से दूर रहेंगे। सो यदि चंद्र के साथ राहु केतु या शनि जुड़े हुए हो या चौथे भाव से जुड़ा हुआ शनि राहु या केतु हो, तो आपको माता का सुख नहीं मिलेगा। और वैसे ही सूर्य के साथ यदि शनि राहु और केतु जुड़े हुए या दृष्टि बनी हुई है, तो ये आपको आपके और दसवें भाव में यदि शनि राहु और केतु है तो आपको आपके जीवन में पिता का सुख नहीं मिलता। सो इस तरह से माता और पिता के सुख में बाधाएं आती है। अब ये फल या तो कायमी स्तर पे होता है या तो कभी कभी ऐसा अनबन हो जाती है, वो योग बनता है गोचर में। यदि आपके जन्मस्थ सूर्य के ऊपर से गोचर का शनि या राहु या केतु भ्रमण कर रहा है, तो उस वक्त उस समय तक आपको पिता से वैर हो सकता है या आपके पिता आपके वजह से शारीरिक कष्ट भोग रहे हैं। वैसे ही चंद्र के ऊपर भी होता है। यदि चंद्र के ऊपर से शनि का भ्रमण हो, जिस जो साढ़े साती का सेकंड दूसरा पार्ट होता है, यदि चंद्र के ऊपर से शनि पास हो रहा हो, चंद्र के ऊपर से आपका राहु पसार हो रहा हो या चंद्र की राशि के ऊपर से केतु पसार हो रहा हो, उस वक्त माता का स्वास्थ्य या माता संबंधी पीड़ाएं होती है या माता को स्वयं बहुत कष्ट होता है। सो ये आप गोचर में भी देख सकते हैं अपनी कुंडली से कि कब कब माता और पिता को कष्ट हो सकता है। उस वक्त आपका फर्ज है कि उनके लिए इस चीजों का प्रायश्चित आप स्वयं करें। आप स्वयं यदि सूर्य के ऊपर से शनि राहु या केतु भ्रमण कर रहा है तो आप सूर्य की चीजों को दान करें और शनि की चीजों को भी दान कर सकते हैं। यदि चंद्र के ऊपर से शनि राहु और केतु पास हो रहा है तो इन चीजों का आप दान कर सकते हैं जिससे माता का स्वास्थ्य अच्छा रहा। ठीक है। और एक चीज होती है वो होता है चौसठवां नौवास। हम मैंने वीडियो किया है नौवास के वीडियो में चौसठवां नौवास। ये चौसठवां नौवास बहुत घातक होता है। वो सूर्य से जब चौसठवें नौमास में से गुरु शनि या राहु पास होता है या केतु पास होता है तो माता पिता, सूर्य है तो पिता के लिए और चंद्र है तो माता के स्वास्थ्य के लिए बहुत हानिकारक होता है। सो इसलिए यदि चंद्रमा से, सो आपकी कुंडली में मैं एक उदाहरण देता हूं, जैसे सूर्य आपकी नवमांश, देखिए ये नवमांश कुंडली में देखना है आपको। यदि सूर्य आपकी नवमांश कुंडली में कन्या राशि का बैठा हुआ है, पंचम भाव में बैठा है, सो वहां से जहां सूर्य बैठा है वहां से चौथा भाव गिनना है। अब पंचम भाव में बैठा है तो अष्टम भाव हो गया उसका चौथा भाव। सो अष्टम भाव में आपकी कौन सी राशि आएगी? धनु राशि आएगी, क्योंकि सूर्य कन्या राशि में बैठा है पंचम भाव में, तो आठवें भाव में, क्योंकि वहां से चौथा होता है, वहां पे आपकी धनु राशि होगी। धनु धनु राशि में यदि गुरु का भ्रमण हो रहा है, धनु राशि में शनि का भ्रमण हो रहा है, राहु का भ्रमण हो रहा है या केतु का भ्रमण हो रहा है, कोई भी ग्रह यदि कम मात्रा में चलने वाले ग्रह जैसे सूर्य, चंद्र, बुध, शुक्र, मंगल है, जो एक महीने से पांच महीने के अंदर भ्रमण करते, दो महीने में भ्रमण करते, वो कम समय की दिक्कतें देंगे आपके पिता को। और यदि बड़े ग्रह गुरु, शनि, राहु, केतु जो एक से ढाई साल के बीच में भ्रमण करते, तो वो लंबे अरसे की बीमारी या उनको जानलेवा भी हो सकता है। सो अपने सूर्य से चौसठवां नवमांश निकालिए, उससे जब कोई ग्रह पर भ्रमण होगा तब आपके पिता के स्वास्थ्य या पिता के जान के लिए ये जोखिम होगा। वैसे ही चंद्र दिखे, जैसे मैं कहता हूं कि चंद्र आपकी कर्क राशि में बैठा है, देखिए ये नवमांश में देखना है। यदि चंद्र आपके नवमांश में कर्क राशि में बैठा है, ठीक है, और वहां से चौथा होता है आपका तुला राशि। सो तुला राशि में जब भी बड़े ग्रह गुरु, शनि, राहु, केतु का भ्रमण होगा, नवमांश से नहीं, आपकी कुंडली में से ही, जब जब तुला राशि में से गुरु, शनि, राहु, केतु का भ्रमण होगा, आपकी माता के स्वास्थ्य को या माता के आयुष्य को कहीं ना कहीं हानि पहुंच सकती है। सो उस वक्त पे आपको माता की चंद्र की चीजों को दान देना है या तो माता के स्वास्थ्य के लिए विशेष प्रयास करने हैं। सो ये हो गया चौसठवां नवमांश, ये भी बहुत महत्व का था। चौसठवें नवमांश से आप जान सकते हैं सूर्य से, ये चौसठ का नवमांश का वीडियो जरूर देखिए। सूर्य से पिता, चंद्र से माता, मंगल से भाई बहन, गुरु से आपके पति, शुक्र से आपकी पत्नी। वैसे मैंने सारे संबंध दे दिए कि किस किस चीजों का आपको उस वक्त पे परेशानी हो सकती है। अब यदि आप प्रथम संतान है, प्रथम पुत्र है या पुत्री है, तो आपकी कुंडली से पिता का सुख देखा जाता है, क्योंकि जो प्रथम बालक गर्भ से या प्रथम गर्भ से उत्पन्न या तो जो अब प्रथम है, शायद पहला बच्चा या दूसरा बच्चा न बचा हो, तो आज जो प्रथम संतान है उनकी कुंडली से आप पिता का सुख देख सकते हैं। इसीलिए कहते हैं कि पहली पुत्री आए तो वो पिता के लिए लाभदायक होती है, पहला पुत्र आया तो वो आ, उसके कुल के लिए कुल दीपक कहा जाता है। सो यदि प्रथम संतान है, पुत्र हो चाहे पुत्री हो, तो उससे पिता का स्वास्थ्य, पिता का संबंध, पिता की सारी चीजों को देखा जा सकता है। वैसे ही अंतिम गर, जो गर्भ से पैदा हुआ है, जो यंगेस्ट है, जो सबसे छोटा है, या चाहे पुत्र हो या पुत्री हो, तो उसकी कुंडली से माता का सुख देखा जाता है। अब आज के जमाने में तो पता नहीं लोग एक ही संतान करते तो माता और पिता का अलग अलग कैसे देखा जाएगा। सो समझिए, और दो दो संतान तो कम से कम कीजिए। सो पहले प्रथम संतान से आपको माता पिता का सुख पता चलता है और छोटे जो संतान होते पुत्र या पुत्री, उससे पिता का माता का पता चलता है। और इसीलिए हमारे शास्त्रों में प्रथम संतान को माता का या पिता का अंतिम संस्कार करने का हक दिया गया है और जो छोटा होता है बालक उसको माता का अंतिम संस्कार का आ, हक दिया गया है। ये सब शास्त्रों में सोच विचार करके ही दिए गए। सो बड़े पुत्र या पुत्री से पिता का सुख देख सकते हैं और छोटे पुत्र या पुत्री से आप माता का सुख देख सकते हैं। अब संतान की कुंडली से आपको देखना है कि कौन सा संतान है जो माता पिता को अपने साथ रखेगा या माता पिता के साथ रहेगा। सो आपको उस संतान, अगर आपकी दो संतान है, तीन संतान है, सभी संतान की कुंडली को देखना है और उनके दूसरे भाव, चौथे भाव और दसम भाव को देखना है और देखना है गुरु की स्थिति। यदि दूसरे भाव, second house, fourth house and tenth house, दूसरा, चौथा और दसवें भाव से यदि गुरु संबंधित है या गुरु की दृष्टि है तो ये बालक अपने माता पिता के साथ लंबे अरसे तक रहेगा। ये क्योंकि गुरु फर्ज होती है, गुरु जवाबदारी होती है, ये संतान माता पिता का अच्छा ख्याल रखेगा। अब साथ में रहे या दूर रहे पर ये माता पिता का अच्छा ख्याल रखेगा। सो ये संतानों की कुंडली से आप देख सकते हैं कि किस संतान का ये लेन देन माता पिता के साथ लंबा रहेगा, जिनका गुरु दूसरे, चौथे और दसवें भाव से संबंधित होगा या दूसरे, चौथे और दसवें भाव को दृष्ट करेगा। विशेष दृष्टि नहीं, यहाँ पे पूर्ण दृष्टि ज्यादा जोर देगी। सो इस पूर्ण दृष्टि से अगर दूसरा, चौथा और दसवां भाव गुरु की दृष्टि से होता है तो ये संतान माता पिता को अच्छा ध्यान रखेगा और निरंतर और लंबे अरसे तक रहेगा। ये चीजें माता पिता की कुंडली से भी देख सकते हैं आप। जिन माता पिता की कुंडली में अष्टम भाव में अच्छे ग्रह हो, क्योंकि अष्टम भाव होता है वो भावार्थ भाव के नियम के हिसाब से पंचम भाव का चौथा है। पंचम भाव संतान होता है और पंचम भाव से चौथा मतलब कि संतान का सुख कैसा रहेगा। सो आपकी कुंडली में, माता पिता की कुंडली में यदि अष्टम भाव में शुभ ग्रह बैठे हैं तो उनको अपने संतानों का सुख लंबे अरसे तक रहेगा। यदि अष्टम भाव में पाप ग्रह बैठा है तो उनके संतान उनको जल्द छोड़ देंगे या संतान अपने हयाती में ही मृत्यु हो सकते हैं। तो ये आपको चीज देखनी है किस तरह से योग बनता है। अब आपको देखना है कि आपको कब अपने माता पिता का सुख नहीं मिलेगा। इसके लिए आपको पहले माता का देखते हैं। यदि चंद्र चौथे भाव में हो तो कारक भाव नाशय बनता है। यदि चंद्र नौवे, ग्यारहवें या तीसरे भाव में है तो अपने चौथे भाव से छह, आठ, बारहवां होता है। ये भावार्थ भाव का नियम है। यदि चंद्र तीसरे, चौथे, नौवे या ग्यारहवें भाव में बैठा है तो या आपको आपकी माता का सुख नहीं मिलेगा, या आपको स्टेप मदर मतलब कि दूसरी माँ आएगी और उस उससे आपको संबंध बनाने पड़ेंगे, स्टेप मदर जिसे हम कहते हैं, ठीक है। सो उनको अपनी maa ka sukh नहीं मिलता है, या माँ रहती नहीं है, या माता माता के साथ सुख नहीं मिलता है, या उनको स्टेप मदर या यानी कि दूसरी मदर दूसरी माता का योग बनता है। वैसे ही पिता का है, यदि सूर्य दसम भाव में हो तो कारक भाव नाशय होता है, पिता रहते हैं नहीं रहते या रहते हैं और सुख नहीं मिलता है। या सूर्य तीसरे भाव में हो, पंचम भाव में हो या नौवें भाव में हो, तब भी पिता का सुख कम मिलता है। अब या पिता को गंवाने का जल्दी में ही, मतलब बहुत जल्द में पिता को गंवाने का योग होता है। या स्टेप फादर मतलब कि दूसरे पिता का सुख होता है, माता पिता के जाने के बाद या डाइवोर्स लेने के बाद दूसरे पति से शादी करते हैं और दूसरे पिता का सुख मिलता है। ये चंद्र के लिए आपको चंद्र चौथे भाव में हो, नौवें भाव में हो, ग्यारहवें भाव में हो या तीसरे भाव में हो, या चंद्र राहु के साथ हो, चंद्र केतु के साथ हो या चंद्र शनि के साथ हो, इस सारे संजोगों में आपको माता रहती है या माता का सुख रहता नहीं है, या माता और माता का सुख नहीं मिलता है और स्टेप मदर हो जाती है आपकी। वैसे ही सूर्य दसवां भाव में, तीसरे भाव में, नव पंचम भाव में या नवम भाव में हो, या सूर्य शनि के साथ हो, सूर्य राहु के साथ हो, सूर्य केतु के साथ हो या सूर्य शनि के साथ हो, इन संजोगों में आपको आपके पिता का सुख नहीं मिलता है, या आपकी माता आपके मूल पिता से छूट के दूसरे पति से शादी करती है तो आपको स्टेप फादर का योग होता है, अपने खुद के पिता का सुख नहीं मिलता है। तो इस तरह से आप अपनी कुंडली में माता और पिता का सुख जान सकते हैं और इससे आप जान सकते हैं कि कब तक किस तरह से आपको माता पिता का सुख लिखा हुआ है, और इस तरह से आपको पता चलता है कि आपकी कुंडली में किस तरह इन दोनों व्यक्तियों का जीवन में प्रभाव है। ठीक है, तो इसको जरूर देखें और बताइए और देखिए, औरों की कुंडली में भी देखिए कि किस तरह से ये फल उनको मिलता है। सो इस तरह से हमने देखा कि mata pita ka sukh बच्चों की कुंडली से किस तरह से देखा जाए और किस तरह से ये फल देता है। आशा रखता हूं कि आपको यह लेसन अच्छा लगा होगा। आप मेरे वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरी चैनल DM Astrology को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कराएं। इस हेतु से आप मुझे संपर्क कर सकते हैं और आप मार्गदर्शन के लिए, कंसल्टेशन के लिए मेरे ईमेल में लिख सकते हैं D M astrology one at the rate Gmail dot com. और अन्य विषयों पे आर्टिकल देखने के लिए आप मेरे फेसबुक पे जुड़ सकते हैं मुझसे, DM Astrology या dharmesh mehta, और ट्विटर में भी dharmesh mehta सोलह पे आप जोड़ सकते हैं मुझसे। सो इस तरह से जुड़े रहे, ज्यादा से ज्यादा ज्ञान देने की मैं कोशिश करूंगा और इस तरह से हम एक दूसरे को सहयोग करेंगे। सो आशा रखता हूं फिर जरूर जल्द से जल्द मिलेंगे और और एक नए विषय के साथ आपके सामने प्रस्तुत होऊंगा। तब तक आपकी आज्ञा चाहता हूं। नमस्कार, धन्यवाद मुझे ध्यान से सुनने के लिए और फिर से मिलेंगे। नमस्ते।